जय श्री राम भक्तजनों, प्यारे भक्तों, रामायण में तुलसीदास जी ने किस कर्म को प्रधान बतलाया? अगर वह कर्म नहीं जाना तो जीवन, ऐसे जीवन को धिक्कार है। भक्तों, बहुत प्रकार के हैं कर्म। मुख्यतः मुँह से बोलना, आँखों से देखना, कानों से सुनना, नाक से सूंघना, जीभ से स्वाद ग्रहण करना, गुप्त इंद्रियों से मलमूत्र का त्याग करना इत्यादि। लेकिन तुलसीदास जी ने जो लिखा है, वह ऐसे ही नहीं लिख दिया है। उन्होंने अपने अनुभव से लिखा है कि कर्म प्रधान विश्व कर राखा, जो जस करें तो तस फल चाखा। भक्तों, इसका साफ़ मतलब है कि संसार में कर्म ही प्रधान है। और वो कौन सा कर्म प्रधान है? क्योंकि आम मनुष्य तो ये समझता है कि जो हम कार्य करते हैं, चलते हैं, फिरते हैं, खाते हैं, पीते हैं, नौकरी करते हैं, ये हमारे लिए प्रधान कर्म नहीं है। संसार में कर्म प्रधान तो है, लेकिन यह जो कर्म हम करते हैं वह प्रधान नहीं है, उन्होंने ये इशारा किया है। और जैसा इंसान कर्म करता है, वैसा ही उसको फल प्राप्त होता है। लेकिन तुलसीदास जी का इशारा समझिए, इस संसार में प्रधान कर्म क्या है, वह यह कर्म है कि भगवान का नाम जप। अगर आपने दुनिया में मनुष्य शरीर पाकर नाम जप रूपी कर्म नहीं किया तो आपके जीवन को धिक्कार है। इसलिए प्यारे भक्तों, नाम जप रूपी प्रधान कर्म को ज़रूर करें। बाकी कर्म तो अपने आप हो रहे हैं और अपने आप ही हो जाएँगे, वो फिर करने नहीं पड़ेंगे। क्योंकि तुलसीदास जी ने जो प्रधानता दी है कर्म को, दुनियावी लोग तो यही जानते हैं कि खाना, पीना, सोना, बच्चे पैदा करना, धन दौलत कमाना और उसके बाद मर जाना। लेकिन उन्होंने जो इशारा किया है, वो भगवान के नाम जप का किया है, जो हमेशा आपके साथ था, है और रहेगा। तो प्यारे भक्तों, आप इस इशारे को समझें और सारे कार्य करते करते आप नाम जप ज़रूर करें। भक्तों, अर्जी हमारी है, मर्ज़ी आपकी है। जय श्री राम।